नमस्कार, Bornlife Artificial Limbs Center में आपका हार्दिक स्वागत है। मैं Shambhu Kumar Yadav, prosthetic orthotic consultant. आज आपको ऑस्टियोआर्थराइटिस जो घुटने से संबंधित है उसके बारे में जानकारियाँ देंगे। उसके थ्रू जो आप जान पाएंगे कि किस प्रकार से हम घुटने के ऑपरेशन से बच सकते हैं। अगर आपकी जो है ऑस्टियोआर्थराइटिस की लेवल जो है grade one grade two level की है तो आप आसानी से इसको प्रिवेंट कर सकते हैं और आसानी से आप चल सकते हैं। अब हम आते हैं कि किस प्रकार का हमारा जो है ब्रेसिंग सिस्टम हो। ब्रेस जो होता है, जब किसी भी बॉडी पार्ट में अगर हमारे जैसे आपका जब एक्सरे होता है तो उसमें जो है एक्सरे के अंदर हमें देखने को मिलता है कि दोनों घुटने, मतलब कि जो आपकी ऊपर और नीचे की जो दोनों बोन्स है उसके बीच में जो गैप है वो बहुत कम रह जाती है या वो मर्ज करने लगती है। तो उससे बचने के लिए जैसे इतनी गैप चाहिए, लेकिन ये गैप जो है बिल्कुल टच कर जाती है। जब टच कर जाती है वो या तो मीडियल साइड टच कर जाती है या नहीं तो लेटरल। मीडियल मतलब अंदर के तरफ, लेटरल मतलब बाहर की तरफ। तो ये जो मीडियल साइड और लेटरल साइड जो टच करती है तो आपको चलने में एक तो जो है क्रैकिंग साउंड आने लगती है, साथ साथ आपको पेन आने लगता है, सीढ़ी चढ़ना बहुत ही डिफ़िकल्ट होता है और चलने में लंगड़ापन भी आ जाता है, आप चलने से असमर्थ भी समटाइम्स हो जाते हैं, लगता है कि अब हम नहीं चल पाएंगे क्योंकि घुटने में हमेशा दर्द रहता है। तो उससे बचने के लिए आज जो हमारे पास अवेलेबल ऑर्थोटिक्स हैं उनका नाम है अनलोडर। अनलोडर का मतलब है कि घुटने में जो ये दबाव आ रही है, इधर की तरफ जो दब रही है, उसको जो है इस ब्रेसिंग सिस्टम से Offloadingkneebrace कर दी जाती है, मतलब वहाँ से प्रेशर को हटा दी जाती है और फिर आप चलने में बिल्कुल सामर्थ हो जाते हैं और आप नॉर्मल एक्टिविटी में रिटर्न हो जाते हैं। तो अब क्या है वो अनलोडर वन और क्या है वो, किस कंपनी का है और कहाँ से मिलता है। अब हम आते हैं कि ये देखिए, ये है ऑशुर का अनलोडर वन, ठीक है। इसका जो काम है आपके घुटने के प्रेशर को ऑफलोड करना। जिनको ऑस्टियोआर्थराइटिस है उनको काफ़ी घुटने में पेन रहता है, उससे बचने के लिए Offloadingkneebrace करने के, जो सर्जरी नहीं कराना चाहते वो इसका प्रयोग करके आप अपने घुटने से आराम से चल सकते हैं इसको लगा करके। ये जो है ऑशर का अनलोडर वन नी ब्रेस है। इसका जो मेन काम है वो Offloadingkneebrace है। Offloadingkneebrace का मतलब घुटने से प्रेशर को कम करना, रिलीव कर देना, जिससे कि आपको पेन ना हो और चलने में, सीढ़ी चढ़ने में, वॉकिंग करने में, जॉगिंग करने में आपको किसी भी तरह की कठिनाइयाँ नहीं होगी। तो अब हम आते हैं कि ये अनलोडर वन दिखता कैसा। देख पा रहे होंगे कि ये बॉक्स को यहाँ से हम अनबॉक्स कर, करते हैं। अब इसके अंदर जो है आप ये देखिए, ये है आपका अनलोडर वन। अब अनलोडर वन का जो है ये है इस प्रकार का लोडर वन। ये जिनका मीडियल साइड है, मतलब अंदर के तरफ जिनका घुटना जो है प्रेशर है, जिनके घुटने में अंदर के तरफ, उनके लिए ये जो है यूज होते हैं। ये जो है राइट साइड का अनलोडर है, ये अंदर के तरफ ये ज्वाइंट रहेगी और बाहर के तरफ जो है ये आपकी अगर मीडियल साइड की ऑस्टियोआर्थराइटिस है तो ये अंदर के तरफ नी ज्वाइंट रहेगी, और अगर आपको लेटरल साइड की है तो ये बाहर के तरफ रहेगी। अब हम आते हैं कि ये लेटरल साइड, इसको अगर हमने पहनना है तो ये राइट साइड के तरफ हम इस घुटने पे अप्लाई करेंगे और यहाँ पे जो है दो बुआ लगी हुई है, है ना, वन और टू। इससे आप टाइट लूज ऐसे घुमा करके कर सकते हैं। ये देख लीजिए, इससे आप लूज अगर एंटी क्लॉकवाइज करेंगे तो ये लूज हो जाएगा और क्लॉकवाइज करेंगे तो ये टाइट हो जाएगा, ठीक है। उसी तरह से इसको भी आप कर सकते हैं और इसको भी आप लूज कर सकते हैं। इसकी जो ये अपर वाली है ये थाई पीस है और इसकी जो है लोअर वाली है वो आपकी काफ पीस है। अब इसमें जो है ये पॉलीसेंट्रिक नी जॉइंट है, जो कि आप जॉइंट आपकी फ्रीली जॉइंट मूव करेगी। जब वॉक करेंगे तो आपको किसी भी तरह की जॉइंट में रिस्ट्रिक्शंस मोशन की नहीं होती है। आप मोशन अपना आप जैसे नेचुरल मूवमेंट है वैसे आप इसके थ्रू कर सकते हैं। अब इसकी जो है आ, कैसे एप्लीकेशन है इसके बारे में हम आपको दूसरे वीडियो में पेशेंट के ऊपर अप्लाई करके दिखाएंगे। और ये जो है हमारे पास उपलब्ध है और हमारे Bornlife Artificial Limb Center में इसकी जो है अवेलेबिलिटी है। अगर आपके घुटने में पेन है, अगर आपके घुटने में दर्द है और आप चलने में असमर्थ हो रहे हैं और सर्जरी नहीं कराना चाहते हैं तो आप के अपना एक अपॉइंटमेंट लेकर के आप फ्री ट्रायल ले सकते हैं, ट्रायल कर सकते हैं और आप खुद ही डिसीजन ले सकते हैं कि ये जो knee brace, offloading knee brace है वो आपके लिए कितना कामयाबी है, कितना आपको कामयाबी दिलाती है। इसके लिए आप हमारे दिए गए कॉन्टैक्ट नंबर पे कॉन्टैक्ट करके अपॉइंटमेंट लेकर के आप फ्री ट्रायल के लिए अपॉइंटमेंट बुक करा सकते हैं। हम उम्मीद करते हैं कि ये वीडियो आपको अच्छी लगी होगी। अगर आपको अच्छी लगी वीडियो तो आप लाइक, शेयर एंड सब्सक्राइब करें हमारे यूट्यूब चैनल को। Thank you and धन्यवाद।